वाला है और आप सभी के तालियों के साथ ही इस सत्र की शुरुआत होगी। तो एक बार जोरदार तालियां हमारे मेहमानों के लिए, हमारे इस सेशन के लिए। राजी, ओवर टू you.
शुक्रिया सीमा। और लगातार हम सोनीपत मंच में सोनीपत के विकास की बात कर रहे हैं। प्रदेश में आगामी चुनाव पर भी चर्चा की। इससे पहले हमारे साथ कांग्रेस के दिग्गज नेता कुलदीप शर्मा थे, तमाम मुद्दों पर उनसे चर्चा की। आप दोनों मेहमानों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस मंच पर। सबसे पहले मोहनलाल जी, आप ही से मेरा सवाल, करीब साढ़े आठ नौ साल का वर्ष जो है वो हो चुका है बीजेपी सरकार को। सोनीपत को ऐसे में कहाँ देखते हैं आप विकास की राह पर आगे बढ़ते हुए, क्योंकि विपक्ष तो लगातार ये आरोप लगा रहा है कि साढ़े आठ नौ साल में कुछ विकास हुआ नहीं सोनीपत में, जो हक ये सोनीपत रखता था।
2014 से लगातार आज लगभग नौ वर्ष पूरे होने को हैं और भारतीय जनता पार्टी की सरकार मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में काम कर रही है। सोनीपत के अंदर मैं ये निवेदन भी सभी मीडिया कर्मियों से भी, आपके चैनल से भी करूंगा कि अगर आपके पास आंकड़ा है तो 14 से पहले का सोनीपत और 14 के बाद का सोनीपत, इस पर ज़रूर आकलन करना चाहिए। और जो कांग्रेस के भाई आरोप लगाते हैं, उन्होंने अपना बताना चाहिए कि 14 से 14 तक उन्होंने क्या-क्या काम किए थे और 14 के बाद भारतीय जनता पार्टी ने क्या काम किए। वो एक ही बात कहते हैं कि कुछ नहीं हुआ, लेकिन आप सड़कें देख सकते हैं किस प्रकार से नेशनल हाईवे, आज छः नेशनल हाईवे सोनीपत से गुजरते हैं। तीन सौ चौंतीस बी का निर्माण अभी मेरे विधायक बनने के बाद हुआ है। बारह चौदह लेन का नेशनल हाईवे चवालीस नंबर मेरे विधायक बनने के बाद हुआ है। केजीपी केएमपी का निर्माण अभी हमारी सरकार ने किया है। और जो दिल्ली से कटड़ा नेशनल हाईवे जाएगा वो भी सोनीपत से जाएगा। ऐसे अनेक रोड, ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे जो बवाना से चल के नहरों के साथ साथ बनता हुआ वो सीधा जींद होते हुए आगे जाएगा। और एक ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे जो बावन किलोमीटर स्टोन मुरथल में टच होता है, उससे लेके देहरादून नेशनल हाईवे में जोड़ने की अभी हमारे सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी आए थे, वो अभी घोषणा करके गए हैं, वो भी एक प्रोजेक्ट अभी मंजूर हुआ है। और अभी आए थे तो जींद का भी बाईपास जो थोड़ा अधूरा था उसकी भी अभी घोषणा होके गई है। और मैं यूनिवर्सिटी की बात करूं तो यहाँ पर हमारी सरकार बनने के बाद ला यूनिवर्सिटी जो एजुकेशन सिटी राई में ही है, वो बनी है। यहाँ बहुत सारे काम शिक्षा के क्षेत्र में हुए हैं। हमारी बेटियों को पढ़ने के लिए जो कॉलेज की ज़रूरत थी, जो गरीब का बच्चा कम फीस में सरकारी कॉलेज में पढ़ पाए, वो व्यवस्था हमारी सरकार ने की है। और सात कॉलेज हमारे सोनीपत में घोषणा हुई है और राई विधानसभा में और गन्नौर विधानसभा में अभी एडमिशन चालू हैं, इसी वर्ष दो के तो अभी चालू हुए हैं। ऐसे कुल मिलाकर हमारे देहात में पढ़ने वाले बच्चे शहर में ना आए और कम फीस में अपने गांव में ही पढ़ पाए, इस प्रकार की योजना हमारी सरकार ने की है। बहुत सारे सरकारी उद्योग, रेल कोच फैक्ट्री जो अभी बड़ी में बनी है, उसमें काम चालू हो चुका है और वंदे भारत ट्रेन के जो डिब्बे हैं उनका निर्माण वहाँ पर होगा। ले जितना भी अगर बिजली की बात करें तो यहाँ सोनीपत में, ये सरकारी आंकड़े नहीं बता रहा हूँ, जो ज़मीन पर हकीकत में हुआ है। जिस समय हम चौदह की सरकार में आए उसके बाद डबल पावर हाउस करने का काम किया है, डबल की संख्या में हम गए। तो शिक्षा में, चिकित्सा में,
लेकिन मैं मोहनलाल जी, तमाम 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 आपने जो है विकास की बहुत एक लंबी चौड़ी जो है लिस्ट तो गिनाई, लेकिन इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं। सड़कें टूटी हुई हैं, आपने हाईवे का तो जिक्र किया, लेकिन जो कनेक्टिंग रोड्स हैं, जो अंदरूनी जो सड़कें हैं, उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। सीवरेज की एक बड़ी दिक्कत है। बच्चों की शिक्षा की बात कर रहे हैं, उसके अलावा उनको स्कूल कॉलेज तक पहुंचने के लिए बसों की कमी है। और भी तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो अभी भी सोनीपत में खड़े हुए हैं, जिन पे समाधान की जो है एक ज़रूरत है, जो तमाम लोग भी चाहते हैं कि उनका हल समाधान जो है उन्हें इस सब के साथ मिले।
सीवर की आपने चर्चा की है, सोनीपत शहर के अंदर सीवर की लाइन को लेकर नई लाइनें बिछाना का हमने काम किया है, वो काम थोड़ा अधूरा है। और जो आठ नंबर ड्रेन जो बिल्कुल शहर के बीच से होके जाती है, उस पर भी काम चला हुआ है और कुछ आबादी की वजह से वो काम रुका हुआ है, लेकिन अब वो तुरंत उसका समाधान होगा। पीछे एक कंपनी ने जिसने ठेका लिया था उसका ठेका भी निरस्त करके दूसरी कंपनी को देने का काम किया। और सोनीपत को सुंदर बनाने के लिए अच्छे अच्छे पार्कों का निर्माण हमने किया है। रेल के आपने रेलवे स्टेशन को देखा होगा तो बहुत सारे ऐसे विकास के काम हुए। सोनीपत जिले के अंदर अभी 21 पुलों का उद्घाटन हुआ था और हमारी सरकार आने के बाद सोनीपत जिले के अंदर जो पुलों की संख्या है वो 28 है। 28 पुलों का निर्माण हुआ है। बहुत सारे काम हमारी सरकार ने किए, बिजली की, पानी की, शिक्षा की, चिकित्सा की, हॉस्पिटल बनाने की बात, पीएचसी नई बनाने की बात, सीएचसी नई बनाने की बात। मेरी राई विधानसभा में ही दो पीएचसी नहीं बनी है। मेरी राई विधानसभा में ही सौ बेड का हॉस्पिटल और ट्रामा सेंटर जो साढ़े आठ एकड़ में बनेगा, नेशनल हाईवे तीन सौ चौंतीस पर बनेगा, वो फाइनल हो चुका है। जैसे ही कभी भी मुख्यमंत्री जी आएंगे उसका नींव रख के जाएंगे। यहाँ पीपी मॉडल पर जो हमारा पोर्ट बस अड्डा सोनीपत में बनना है उसका काम जल्दी शुरू होगा। और जो रैपिड रेलवे की ट्रेन की बात है उसके लिए सारा डीपीआर तैयार हो चुकी है, वो भी आएगी। और जो नरेला से कुंडली तक की मेट्रो की बात है, जब नरेला तक जिस दिन भी मेट्रो आएगी सोनीपत का काम उससे पहले शुरू करवाएंगे हम।
चलिए, इन तमाम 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 जो विकास की बातें आपने जो रखी, धर्मपाल जी से भी एक कमेंट ले लेते हैं।
तो बहुत सारे काम ऐसे हैं जो दिल्ली सरकार की वजह से भी हमारे रुके हुए।
धर्मपाल जी, मोहनलाल जी का कहना है कि उन्होंने तो सोनीपत को सिंगापुर बना दिया है, विकास जो है यहाँ पर एकदम सुपर फास्ट ट्रेन की तरह दौड़ रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। 2014 से पहले ही जो दिक्कत तकलीफ थी वो थी।
ये देखिए, मैंने मोहनलाल जी की सारी बातें सुनी हैं, अच्छी बात है। जो स्वप्न वो देख रहे हैं अगर ऐसा हो तो अच्छी बात है, लेकिन हकीकत ये नहीं है, ये सिर्फ कागजी कार्रवाई है। आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए गोहाना रोड का क्या हाल है और कितने दिन से ये पेंडिंग है, उसको कोई टच ही नहीं करता। हालांकि उसको सैंक्शन करवाने में हमारे गांव के युद्धवीर सिंह मलिक जो आईएएस थे, वो गडकरी जी के डिपार्टमेंट में ही थे, उनकी मेहरबानी से वो सड़क बनी, लेकिन वो आज इतनी बुरी हालत में है जिसकी कुछ भी हद नहीं। जहाँ तक सवाल है जो हाईवेज़ बने हैं, हाईवेज़ जो बने हैं वो राष्ट्रीय स्तर की पॉलिसी है, गडकरी जी ने उनको आगे बढ़ाया है, इसमें मैं मानता हूँ। ये नहीं मैं कहता कि भाई गडकरी जी ने कुछ भी नहीं किया, लेकिन असलियत में ग्राउंड लेवल पर बातें जो केवल सोनीपत डिस्ट्रिक्ट से संबंधित चीज़ें हैं, सोनीपत शहर का कितना बुरा हाल है। कल बरसात हुई थी, मुझे मेरे मॉडल टाउन के मकान से लेकर और मैं बाईपास तक आया था, गाड़ी दो बार उल्टी सीधी ले जानी पड़ी। यहाँ गहलोत साहब बैठे हैं, इनकी वाली जो मकान है इनका सड़क पे है, वहाँ गाड़ियों के अंजन के ऊपर से पानी जा रहा था और मैं गाड़ी उल्टी लेकर गया। शहर में कोई भी डेवलपमेंट का काम नहीं हुआ है किसी भी प्रकार का। मैं नहीं, हम तो राजनीतिक आदमी हैं। मोहनलाल जी सरकार की तारीफ करेंगे, मैं सरकार को कंडम कर दूंगा, लेकिन लोगों का पेट इन बातों से भरता नहीं। उनको हकीकत में चीज़ चाहिए। शहर के किसी आम आदमी से इंटरव्यू लें आप, हमारा, हम तो बंधे हुए हैं आप अपनी पार्टियों से, लेकिन आम आदमी क्या कहता है सोनीपत के बारे में? सोनीपत मेरे ख्याल में हरियाणा के अंदर सबसे बुरी हालत अगर शहर की है तो सोनीपत की है, नंबर एक। नंबर दो बात मैं ये कहना चाहता हूँ, एजुकेशन के बारे में बात की है। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार थी, उस टाइम कितनी यूनिवर्सिटियाँ बनी जो कोई सोच भी नहीं सकता था। कन्या गुरुकुल खानपुर होता था, मैं तो उनकी मैनेजमेंट में भी रहा और उस टाइम मैंने, जिस टाइम मैं विधायक बना 2005 में, ये मांग भी रखी कि यहाँ पर इसको यूनिवर्सिटी बनाया जाए, क्योंकि मैनेजमेंट पब्लिक के हाथ में है, वो ठीक ढंग से नहीं चल रहा। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि उत्तरी भारत की सबसे बड़ी महिला यूनिवर्सिटी खानपुर में बनवाई, वो है दिखने वाली चीज़। वहाँ मेडिकल कॉलेज भी बना, यूनिवर्सिटी भी बनी है। यहाँ पर मोहनलाल जी की अपनी कंस्टिट्यूंसी में मुरथल के अंदर यूनिवर्सिटी बनी, वहाँ पर लॉ यूनिवर्सिटी बनी, जो राजीव गांधी जो एरिया है, जो राई के पास, वहाँ पर यूनिवर्सिटी बनी। और मैं कहता हूँ आज कौन सी ऐसी चीज़ है जो यहाँ पर पूरी हुई, आगे किसकी आधारशिला रखी जाएगी। बस स्टैंड का बुरा हाल है। बस स्टैंड तो बहुत मेरे ख्याल में तीस साल पहले बना था और आज वहाँ किसी ने बस पकड़नी हो तो उसके पजामे धोती ऊपर उठा के बसों में चढ़ना पड़ता है। कहाँ आगे क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा वो आगे की बात है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो हॉस्पिटल है, सिविल हॉस्पिटल है, वो उसकी स्थिति वही है। यहाँ शहर में होता था, उसके बाद ये बनाया था, वो यूँ का यूँ है, उसकी डेवलपमेंट तो कुछ भी नहीं हुई, किसी भी प्रकार की कोई बात नहीं है। तो मैं ये कहूँगा कि बिजली का बुरा हाल है, पानी का बुरा हाल है, किसी भी प्रकार की कोई डेवलपमेंट की बातें नहीं हैं, ये धरातल पर नहीं है जहाँ तक इन्होंने गिनवाई हैं।
एक एक बड़ा सवाल आप दोनों से ही है मेरा। अगर 2014 से पहले लगातार इतना विकास हो रहा था और 2014 के बाद भी जारी रहा, लेकिन वो अलग बात है कि 2014 से पहले मोहनलाल जी नहीं मानते हैं कि कोई विकास हुआ था सोनीपत में और उसके बाद आप नहीं मानते हैं, तो जनता फिर भी नाराज क्यों होती है? अगर यही स्थिति थी, इतना विकास हुआ था, तो आखिरकार क्या रहा, क्या कारण थे कि सत्ता में वापसी के लिए जो है वो एक, एक बड़ी लड़ाई लड़नी पड़ रही है आप लोगों को भी?
ये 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 नहीं, ये देखिए मैं बताता हूँ, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में छः असेंबली सेगमेंट हैं, चार असेंबली सेगमेंट आज भी कांग्रेस के पास हैं और वो उस विकास का ही कारण था।
और वो जो दो सीटें हैं, दो सीट जो बीजेपी के पास आई, वो कास्ट कॉम्बिनेशन फैक्टर है, वो विकास का काम नहीं था। वहाँ किसी भी प्रकार की कोई ऐसी डेवलपमेंट हुई ही नहीं। आम आदमी बहुत त्रस्त है, बहुत दुखी है। एजु।
मोहनलाल जी, आप आपसे ही ले लेते हैं इसका सवाल का जवाब कि अगर जो विकास की जो बात है, अगर इतना विकास अगर आपने किया 2014 के बाद से ही, तो फिर क्या कारण रहे कि जो छः में से छः की ही सीटें क्यों नहीं आप लोग जीत पाए?
मलिक,
चार कांग्रेस के खाते में गई या दो आपके हिस्से में या यहाँ पर आई, और अभी भी जो दिक्कतें हैं, चाहे मेहरबानियों का जिक्र किया हो सड़क बनवाने के लिए या फिर जो वाटर लॉगिंग की जो एक प्रॉब्लम है बारिश के दौरान, फिर धर्मपाल जी को भी अपनी गाड़ी जो आगे पीछे खिसकानी पड़ती है उस पानी के भीतर, ऐसे ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों नहीं जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर मिलना चाहिए वो मिल पा रहा है?
मैंने पहले ही बोला था, मलिक साहब ने जैसी बात रखने से पहले ही मैंने कहा कि जब बारिश होती है वो एक दो घंटे के लिए ऐसा होता ही है, और वो आप अच्छे अच्छे शहरों में भी जाएंगे तो एक बारिश के अगर तीन घंटे के बाद भी पानी सड़क पर खड़ा है तो सिस्टम में कमी है। अगर उसी समय दो तीन घंटे कहीं पानी खड़ा होता है वो एक प्रॉब्लम रहती है, और वो अभी उस तक अब अब तक उसका उसका समाधान होगा, लेकिन अभी तक सोनीपत में नहीं हुआ है, उसकी तरफ हम ध्यान देंगे।
यानी कि वो नेचुरल प्रोसेस है, उसका समाधान नहीं हो सकता कोई भी।
लेकिन सोनीपत में बारिश बंद होने के बाद दो तीन घंटे के बाद कहीं पानी खड़ा हो, मैं उसकी चर्चा जरूर करूंगा, लेकिन वो उस समय हो जाता है और वो एक सिस्टम है, लाइनें डल रही हैं। मैंने पहले ही बताया आठ नंबर ड्रेन को हम पक्का करेंगे, उसमें कुछ रुकावटें हैं, काम जारी है। जब जब वो आज आज देश को आज़ाद हुए छिहत्तर वर्ष, मैंने मैंने यही कहा छिहत्तर वर्ष आज देश के आज़ादी के हो गए हैं और चौदह के बाद हमारी सरकार आई है।
सर साढ़े आठ साल हो गए, कितने साल और लगेंगे वो लाइनों को डलते डलते पूरा होने में? धर्मपाल जी की प्रॉब्लम समझिए, घर से बाहर नहीं निकल पाते जब बारिश होती है तो।
चौदह से पहले जो सिस्टम था, मैं ये नहीं कह रहा कि चौदह तक काम ही नहीं हुए, खूब काम हुए, उनका नज़रिया काम करने का और था, हमारा नज़रिया आज नई तकनीक के साथ, नए जो भारत का निर्माण, हमारी सरकार, हमारी पार्टी की जो सोच है, देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से नए भारत का निर्माण किया है, वो सारे नई नई तकनीकों से हमारे काम हो रहे हैं। आज हरियाणा प्रदेश में कोई भी रेलवे की एक फुट भी लाइन ऐसी नहीं है जो बिजली से कनेक्टेड ना हो।
रेलवे की रेलवे की बात कर रहे हैं, मेट्रो को लेकर भी जो है लगातार एक मांग रही है सोनीपत की कि मेट्रो आनी चाहिए।
आज कोई भी रे
इससे पहले के सत्र में भी इसका जिक्र हुआ।
दो दो हजार चौबीस तक सोनीपत को मेट्रो भी मिलेगा, उसका काम जारी हो जाएगा। और जो जितनी भी रुकावटें इसमें आई हैं, केजरीवाल जी की सरकार दिल्ली में है, उन्होंने अपने हिस्से का पैसा जमा कराना था और हमारे सांसद रमेश कौशिक जी ने कोर्ट में डाला। जिस प्रकार से मेरठ मेट्रो का निर्माण हुआ, उसी तरीके से हमने वहाँ कोर्ट में दिल्ली में केस डालना पड़ा है और उस वो अब उनको आदेश हुए हैं, वो पैसे जमा कराएंगे। अपने हिस्से के पैसे हरियाणा सरकार जमा करा चुकी है। रैपिड रेलवे का जो उसकी तीन डीपीआर तैयार हुई थी और वो कौन सी फाइनल होगी वो जल्दी आ जाएगी। मुख्यमंत्री जी ने अभी पंद्रह दिन पहले ही जब यहाँ हमारी बीस तारीख को रैली हुई, मुख्यमंत्री जी घोषणा करके गए हैं, ये दोनों चीज़ों सोनीपत को मिलेंगी। और यहाँ बहुत सारा नया विकास का काम हुआ है। यहाँ
यानी कि एक साल में मेट्रो दौड़ने शुरू हो जाएगी सोनीपत में,
मेट्रो दौड़ने की बात नहीं करा, काम शुरू हो जाएगा, चौबीस से पहले काम शुरू हो जाएगा।
काम शुरू हो जाएगा। चलिए,
ये देखिए, मैं कहता हूँ आगे क्या होगा वो तो आगे सरकार बताएगी। आम आदमी की भावना से आपने वाकिफ होना चाहिए। आम आदमी क्या सोच रहा है आज, किसी से आप बात कर लो, मेट्रो का जिक्र आगे ये होगा आगे वो होगा। जहाँ तक आपने दो चीज़ों का जिक्र किया मोहनलाल जी, कि यहाँ पर इंटरनेशनल वेजिटेबल मार्केट का, ये किस टाइम शुरू हुई थी, किस टाइम मंजूर हुई थी, इसकी किस स्पीड से आपने इसमें डेवलपमेंट में काम किया है। ये हमारी कांग्रेस की सरकार में मंजूर हुआ था और उसी टाइम से आप लगे हुए नौ साल के अंदर क्या डेवलपमेंट हुआ, क्योंकि अब चुनाव नज़दीक है, उस चुनाव को देखते हुए उद्घाटन तो छोड़ो, पत्थर लगाने शुरू कर दिए। यहाँ कोच फैक्ट्री की क्या पोजीशन है, कोच फैक्ट्री ये हमारे टाइम में मंजूर हुई थी, अब तो कोई चीज़ नहीं हुई है, लेकिन उनको स्पीड अप नहीं किया आप लोगों की सरकार ने, उसमें लोग इंतज़ार में बैठे हैं। और आज मैं कहता हूँ कि यहाँ पर किसी भी प्रकार की किसी कोई डेवलपमेंट हुई हो, करप्शन में कमी आई हो, आज इतनी बुरा हाल है, लोग अपनी प्रॉपर्टी आईडी बनवाने के लिए चक्कर काट रहे हैं। छः महीने से मैं अपनी नहीं बनवा पाया। मैंने कह रखा है एक आदमी को, मैंने परसों भी कहा मदान को, निखिल को, बोला जी क्या बताएं, सिस्टम ऐसा बना दिया, आम आदमी पिछड़ा खड़ा है, आम आदमी को पता ही नहीं लग रहा। ये सारा सिस्टम इतना ख़राब क्यों हो गया, लोग क्यों इस बात को आ, आलोचना क्यों करते हैं?
यानी कि आप ये कहना चाहते हैं कि जो अधिकारियों के ऊपर जो एक कंट्रोल होना चाहिए वो नहीं है।
ये
मैं कहता हूँ ये।
ये जैसे हमारे वरिष्ठ नेता धर्मपाल मलिक जी ने जो बात बताई है, सच बात है कि कांग्रेस पार्टी के समय में ये जो गन्नौर के अंदर अंतर्राष्ट्रीय फ्रूट मंडी का जो निर्माण होगा, इन्होंने घोषणा की थी, वहाँ इन बहुत बड़ा आयोजन भी किया था, लेकिन उस पर जो काम हुआ, उस पर जो बिल्डिंग का निर्माण हुआ, वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने करवाया। घोषणा इनकी थी, काम हमने पूरा करवाया। और अभी मुख्यमंत्री जी आए थे, छब्बीस सौ करोड़ रुपए का जो और काम होना है, और उनको टाइम दिया है कि दो साल के अंदर वहाँ पर वर्किंग शुरू हो जाए। इस प्रकार की योजना हमने बनाई है। इन्होंने रेलवे कोच फैक्ट्री की बात की, घोषणा इन्होंने जरूर की थी, वहाँ लोगों को गुमराह भी किया था कि वहाँ गुहाना के आसपास में लगेगी, जमीन उपलब्ध नहीं कराई। जब तक जमीन नहीं होगी प्रोजेक्ट कहाँ से बनेगा। हमने जमीन को भी उपलब्ध करवाया और उसको चालू भी करवाया, उसका उद्घाटन भी करवाया।
चलिए।
और मैं तीसरी बात करूंगा, खरखोदा के अंदर कांग्रेस पार्टी ने ही घोषणा करी थी, भूपेंद्र हुड्डा मुख्यमंत्री थे, उन्होंने भी घोषणा करी थी कि हम मारुति उद्योग लेके आएंगे और यहाँ इतना बड़ा प्रोजेक्ट लगेगा। घोषणा तो उन्होंने की थी, जमीन उपलब्ध हमने करवाई है। बहुत सारी अड़चने जमीन उपलब्ध कराने में होती है, हमने जमीन उपलब्ध करवाई, उसकी घोषणा हुई, उसका काम चालू हो गया है। 2004 के अंदर केजीपी और केएमपी का निर्माण होना था। केजीपी का तो उद्घाटन भी उस समय हमारी अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, उस समय उसका हमने नींव पत्थर रखवाया था। जो मिट्टी डली थी लोगों ने मिट्टी उठा के ले गए, उस पर पेड़ जम गए थे। फिर जब चौदह में हमारी सरकार आई है, लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए हैं, उसके बाद केजीपी का नींव का पत्थर रखे गए हैं। केजीपी भी और केएमपी भी समय से पहले पूरा करवाने का काम हमारी सरकार ने किया है। ये जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट सोनीपत को मिले हैं, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद मिले हैं और हम देंगे। और इस केजीपी केएमपी के साथ साथ जो रेलवे का भी ट्रैक बनेगा वो एक हमारी नई योजना में है। यहाँ सुंदर शहर इस केजीपी के साथ बसाने की हमारी योजना योजना हमारी है। हम पहले जमीन भी उपलब्ध करवाएंगे, योजना भी बनाएंगे और उसको सिरे भी चढ़ाएंगे।
चलिए, अच्छी बात है, योजनाएं होनी चाहिए तभी वो साकार भी होगी। दावों और वादों के बीच राजनीति की भी
देखिए बात यह है,
जो हॉस्पिटल की
बात एक बार कर लेते हैं।
बात यह है, बात बात यह है, मैं कुछ चीज़ों में
बात मलिक साहब ने की, सौ बेड का हॉस्पिटल आज तीन सौ बेड का हॉस्पिटल सोनीपत का हमने मंजूर करा के बिल्डिंग का निर्माण चालू।
जी जी एक बार मोहनलाल जी, धर्मपाल जी, धर्मपाल जी को, धर्मपाल जी को भी एक बार मौका दीजिए, कुछ कहना चाह रहे हैं। जी बताइए धर्मपाल जी।
हाँ देखो भाई, मैं एक आदमी ने भी लेकर नहीं आ रहा।
नहीं, ये सारे मलिक साहब आपके ही
<laughs> ताली
ये सब
हैं, ये
नहीं नहीं,
सब आपके ही हैं मलिक साहब।
सब आपके।
जी
ये ताली बजानिया मैंने खूब बेरा, मैं जिंदगी काट दी।
आप आप
<laughs> लेकिन बात सुनो, अगर आप
जी मलिक साहब मुद्दे पे आते हैं।
आप आप सोनीपत से लोकसभा के सांसद रहे हैं
अगर आप अगर आप बात सुनो,
जी
और हम आप
बात सुनो, अगर आप ये चाहते हो कि सोनीपत का विकास हो, पार्टी लाइन को छोड़ दो, पार्टी लाइन की बात मत करो। पार्टी लाइन की बात करना पंद्रह दिन पहले, चुनाव से पहले। आज नेताओं को हकीकत के बारे में बताओ। आज सोनीपत के अंदर करप्शन टॉप पर है, नंबर एक। आज सोनीपत में क्राइम नंबर एक टॉप पर है। मैंने एक दिन बात कर ली मेरठ डीआईजी से, मैंने कहा जी मैं फलां फलां आदमी हूँ और यह एक काम है। उन्होंने कहा मलिक साहब क्या काम है? पहले तो यूपी के क्रिमिनल यहाँ आ करते, अब सोनीपत के क्रिमिनल वहाँ जाते हैं। एक दिन खाली नहीं होता जिस दिन कोई न कोई क्राइम ना होता हो, आदमी का मर्डर या दुकान पर छापेमारी। तो इसलिए देखो, आम आदमी को क्या चाहिए? किसी ने कुछ नहीं चाहिए। एमएलए एमपी में एमएलए भी रहा, एमपी भी रहा, क्या करता है एमएलए एमपी? किसी की रोटी पौने नहीं जाता। एमएलए एमपी का सबसे प्राइमरी ड्यूटी है कि उसके इलाके के अंदर कानून व्यवस्था ठीक हो, जो मुलाजिम है उन्हें क्या करना है, कम से दुकानदार ने क्या करना है, कम से कम दुकान टाइम पर खोल लो, कानून व्यवस्था ठीक हो। मैं कहता हूँ यूपी में तो बीजेपी की सरकार है, लेकिन मैं वहाँ योगी की तारीफ करता हूँ। मैं पार्टी लाइन की बात नहीं कर रहा। हमारा धर्म यह बनता है कि हम कायदे की बात करें। वहाँ योगी ने क्राइम को ऊपर नकेल डाली है और आज मैं कहता हूँ कि प्रायोरिटी सबसे पहले कानून व्यवस्था की है। लोगों को घरों में कम से कम शांति से सो तो लें। नंबर दो बात आगे की डेवलपमेंट की है, और डेवलपमेंट अभी विधायक जी ने कह दिया, वहाँ पर इन्होंने खरखौदा में भी शुरुआत, भैया एक दिन में कुछ नहीं बनती, मैं मानता हूँ कहीं मंजूरी कभी होती है, लैंड कब एक्वायर होगी, उसके बाद कंस्ट्रक्शन कब होगी, ठेका कब दिया जाएगा, ये चीज़ें प्रोसेस में चलती हैं। लेकिन प्राइमरी ड्यूटी आपकी है कानून व्यवस्था और अपना बेईमानी, ये जो रिश्वतखोरी है।
बिल्कुल आपने ठीक कहा धर्मपाल जी, समय का अभाव है और आम आदमी यही चाहता है कि लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो, शिक्षा का स्तर जो है वो ऊंचा हो जाए, स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हो, जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसमें दिक्कतें खामियां ना हो। यही एक उम्मीद तमाम सरकारों से एक आम आदमी लगाता भी है। सोनीपत मंच हमारा लगातार जारी है, फिलहाल यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। Thank you.
Associate sponsor Rummy Culture, champions का culture. Health partner Kabir Aushadhalaya, the fortified Ayurveda. Ujala Cygnus super speciality hospital Sonipat, Cross Roads hospital Sonipat. Education partner Bright Scholar senior secondary school. Venue partner Chhoturam Arya college Sonipat.